हेलो दोस्तों, स्वागत है अगली वीडियो में। तो यार आज मैं शेयर करूंगा कि मैं क्या ईडीसी करता हूँ, मेरा एवरीडे कैरी क्या है। मतलब मैं कहीं भी जाऊँ, मैं ऑफिस जाऊँ, मैं कॉलेज जाऊँ, मैं घूमने जाऊँ कहीं, तो मेरे बैग में बेसिकली मिनिमम क्या क्या रहेगा मेरा फिक्स, जो एवरीडे जो मैं डेली कैरी करता हूँ, तो फिक्स क्या चीज़ है। तो ये मेरा बैग है, मोस्टली 99% मैं इसी को कैरी करता हूँ। और उसमें ये मैंने दो कैराबिनर लगा रखे हैं, ठीक है। कैराबिनर काफ़ी हेल्पफुल होते हैं, आपको कुछ लटकाना हो, कॉर्डेज वगैरह मैनेज करनी हो तो कुछ हाथ में थैला वगैरह एकदम से आप इस पर लटका के आपके हाथ फ्री हो जाते हैं। तो कैराबिनर काफ़ी हेल्पफुल रहते हैं, ठीक है। उसके बाद जो मैं सबसे मेन रखता हूँ चीज़, वो शायद काफ़ी अनएक्सपेक्टेड होगी, कई लोग मोस्टली लोग कैरी नहीं करते, वो है ये वर्क ग्लव्स, ठीक है। ये पचास रुपये का सेट आ जाता है। तो ये वर्क ग्लव्स हैं, काफ़ी लाइट वेट हैं। और ये मैं इसलिए कैरी करता हूँ, ये बाई चांस आप किसी इमरजेंसी में हो, आपको कुछ रिस्की मटेरियल हैंडल करना हो, जैसे कि आप कहीं आपने एक्सीडेंट देख लिया, आप उनकी हेल्प कर रहे हैं, कंच है, मेटल है काफ़ी बिखरा हुआ, तो आप उस सबको हैंडल कैसे करेंगे, तो आपको खुद को भी आपको हाथ में लग सकती है, इंजरी हो सकती है। तो उसके लिए मैं वर्क ग्लव्स कैरी करता हूँ। कुछ भी आपको ऐसे मटेरियल जो आपको हाथ को डैमेज कर दे, उसको हैंडल करने से पहले आप वर्क ग्लव्स पहनेंगे तो आपकी काफ़ी इंजरी के चांस जो है वो मिनिमाइज़ हो जाएंगे, कम हो जाएंगे। तो मैं ज़्यादा फर्स्ट एड कैरी नहीं करता। मैं बेसिकली मेरा आ, मेरा अप्रोच रहता है prevention, prevention is better than cure, तो वही मेरा अप्रोच है। तो उसके लिए मैं वर्क ग्लव्स कैरी करता हूँ। कुछ भी इमरजेंसी होगी तो सबसे पहले इनको पहन लेंगे कि कम से कम आपके हाथ इंजर्ड ना हो। आपके हाथ इंजर्ड होए तो फिर आप बहुत से काम नहीं कर पाते हैं। अगर आपके हाथ में इंजरी हो जाए आप काफ़ी लिमिटेड हो जाते हैं, ठीक है। तो ये वर्क ग्लव्स हैं, ये हमेशा रहते हैं बैग में, नीचे ही दबे रहते हैं बाकी सामान के नीचे, लेकिन रहते हमेशा हैं। उसके बाद ये सेकंड पॉकेट में आता है जो दूसरा सबसे इम्पोर्टेंट है, वो है ये फ्लैश लाइट। तो ये बेसिकली एक चीप फ्लैश लाइट है, cheap in the sense branded नहीं है, लेकिन फिर भी थोड़ा कॉस्टली है, सात सौ रुपये की लाइट है। तो ये तीन सौ साढ़े तीन सौ लूमन के आसपास की लाइट है। तो लाइट जलाते हैं जैसे तो गली के दूसरे छोर तक लाइट चली जाती है। और उसमें ये मैंने एक मॉडिफिकेशन करा है थोड़ा सा, तो ये वैसे चल जाती है तीन घंटे के आसपास, लेकिन उसमें मैंने ये छोटा सा बल्ब लगा दिया है, एक सिंपल जो आपका बल्ब होता है दो रुपये वाला, ये बल्ब लगा दिया। तो इसमें ये अब एक ये एक मून लाइट जो मोड होता है, काफ़ी एक लूमन दो लूमन का मोड है वो मिल गया है। तो इससे क्या है, इसका बैकअप काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, ये दस दिन आराम से चल जाएगी अगर कंटिन्यूस चलाएंगे हम।
ठीक है तो आपका बैटरी प्रिजर्व करने के लिए लेकिन थोड़ा बहुत आपको पढ़ना हो रात में, लेकिन बैटरी भी बचानी है तो उसमें ये काफ़ी हेल्पफुल है। उसके बाद मैं कैरी करता हूँ ये इलेक्ट्रिकल टेप का रोल है ये, और ये थोड़ा कॉर्डेज है, पाँच पाँच मीटर के आसपास ये पॉलीथीन वाली रोप है। उसके बाद आता है इसमें शीशी में थोड़ी मेडिसिन्स रखी हुई हैं मैंने, बुखार वगैरह की गोलियाँ दो चार, और एक ये एन नाइन्टी फाइव का रेस्पिरेटर थ्री एम कंपनी का। कभी डस्ट है, पोल्यूशन है, आग लग गई है तो उसमें रेस्पिरेटर ये काफ़ी काम आएगा। आग लगने पे बेसिकली ऑक्सीजन की कमी हो जाए तो उसमें ये काम नहीं आएगा, लेकिन काफ़ी ज़्यादा जो कार्बन आप इनहेल कर लेते हैं उससे आपको बचाएगा, कार्बन आपके अंदर सांस में नहीं जाएगा। उसके बाद मैं रखता हूँ ये लाइटर। लाइटर का मेरा बेसिकली कोई यूज़ नहीं है, स्मोक वगैरह नहीं करता, लेकिन फिर भी एक लाइटर रखा हुआ है, एक क्विक आपका इंस्टेंट आपका फायर के ऑप्शन के लिए, आग के ऑप्शन के लिए लाइटर के। तो ये जनवरी में रखा था और ये सिंपल आपका वही दस रुपये वाला लाइटर आप देख सकते हैं, बिल्कुल हल्की सी गैस इसमें ख़त्म हुई है ना के बराबर। तो जनवरी में रखा था, पूरा साल निकल गया। सैनिटाइज़र है, सैनिटाइज़र आपका दोनों चीज़ों में काम आएगा, आपका डिसइंफेक्शन में भी काम आएगा और आपका फायर स्टार्टिंग में भी काम आएगा। उसके बाद मैंने रखा हुआ है ये ग्लव्स, नाइट्राइल ग्लव्स हैं, इसमें छः ग्लव्स हैं, मतलब तीन पेयर्स हैं आपके, छः ग्लव्स हैं आप। इनका भी वही सेम कॉन्सेप्ट है, वो कॉन्सेप्ट था आपका रिस्की मटेरियल्स के लिए, इनका कॉन्सेप्ट है आपका मेडिकल के लिए या कुछ ऐसा मटेरियल है जिसमें आप हाथ नहीं लगाना चाहते, ठीक है, तो आप ग्लव्स पहन के यूज़ कर सकते हैं। वो ये एक तरह से ये डिस्पोजेबल है, वो ग्लव्स आप ऐसी जगह नहीं लगा सकते जहाँ आपको फिर ग्लव्स फेंकने पड़े। अब ये ग्लव्स पहनिए, आपका काम हो जाए, उतारिए, फेंक दीजिए। लेकिन वो दूसरे जो वर्क ग्लव्स हैं वो आपको वापस अपने बैग में ही रखने हैं। तो दोनों का अपना अपना यूज़ है। ये डिस्पोजेबल ग्लव्स हैं, तीन पेयर्स, वो आपके वर्क ग्लव्स हैं। उसके बाद रखता हूँ मैं ये एक स्क्रू ड्राइवर, ठीक है, सिंपल छोटा सा टेस्टर है, तो इलेक्ट्रिकल टेस्टर। अब इसके कई यूज़ हैं, ये इलेक्ट्रिकल टेस्टर है तो पावर आउटेज में आप थोड़ा काम कर सकते हैं इससे। फ्लैटेड स्क्रू ड्राइवर है, ठीक है, स्क्रू के लिए। और इन द सेंस आप एक्सट्रीम जाएँ इम्प्रोवाइज़ करने के लिए तो आपका ये काफ़ी अच्छा सेल्फ डिफेंस में भी काम आ सकता है, ठीक है। और एक तरह से ये एक टूल है, हर चीज़ आपकी टूल होती है, लेकिन आप एज़ पर नीड आप इम्प्रोवाइज़ करते हैं तो ये काफ़ी मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा टूल है एक सेल्फ डिफेंस के लिए, जो कि एक एज़ पर वेपन कंसिडर नहीं करा जाता है।
तो स्क्रू ड्राइवर मेरे हिसाब से काफ़ी यूज़फुल है। उसके बाद आ जाता है ये मेरा वॉलेट। वॉलेट में आ, थोड़ा बैंडेड, मेरे को इससे ज़्यादा मेडिकल में कुछ आता भी नहीं है, इसलिए मैं कुछ रखता भी नहीं हूँ। ये फेविक्विक है, इंस्टेंट ग्लू, आपका सुपर ग्लू आप कह सकते हैं। यहाँ पे एक फायर स्टील रखी हुई है, तो उधर लाइटर हो गया, सैनिटाइज़र हो गया, और फिर यहाँ फायर स्टील हो गई, तो फायर का डिपार्टमेंट आपका ईजिली कवर हो गया। कटिंग टूल के लिए यहाँ एक छोटा सा फ्रूट नाइफ रखा हुआ है। मैं ज़्यादा कुछ सीरियस रखता नहीं हूँ, रख भी नहीं सकता हूँ, क्योंकि पब्लिक ट्रांसपोर्ट में जाना होता है, इंस्टीट्यूशंस में जाना होता है, ठीक है, तो वहाँ पे मल्टी टूल्स, नाइफ वगैरह वो सब अलाउ नहीं होते, लेकिन ये एक सिंपल फ्रूट नाइफ ये मोस्टली अलाउ हो जाता है। आज तक तो मुझे कभी इशू आया नहीं, तो मैंने यही रखा हुआ है। उसके बाद मैं रखता हूँ कैश, तो कैश आप अपने पास अच्छे से रखें। पानी के लिए एक, एक लीटर की बोतल है, इससे ज़्यादा मैं कुछ रखता नहीं, ना मैं पिल्स रखता हूँ, ना फिल्ट्रेशन के गोलियाँ वगैरह रखता हूँ, ना मैं फ़िल्टर रखता हूँ, क्योंकि बेसिकली जो आपके सिनेरियोज़ हैं इमरजेंसी के, जहाँ पे आपको पानी फ़िल्टर करना पड़े, वो बहुत कम है, लेस देन अ परसेंट आपको ऐसा कभी होगा कि आपको पानी की ज़रूरत पड़े और आपको आसपास कहीं ना मिल पाए। तो मैं जैसे कि मोस्टली अर्बन एरिया में मेरा है, अर्बन एरिया है, रूरल एरिया नहीं है, तो बाई चांस अगर मुझे कभी लगता है कि कोई इमरजेंसी है, जैसे पावर आउटेज है, तो पावर आउटेज बिजली जाने पे पता नहीं लगता है कि वो एक घंटे बाद आएगी या एक हफ्ते बाद आएगी, लेकिन एक घंटे तक, एक डेढ़ घंटे तक सब कुछ नॉर्मल रहता है। तो आपको लगे कि कोई इमरजेंसी आए, जैसे मैं क्या करता हूँ, कोई इमरजेंसी मुझे फील होती है तो सिंपली दुकान पे गए, दो बोतल पानी ख़रीदा, थोड़ा खाना ख़रीदा, ठीक है, पचास रुपये साठ रुपये तक सब निपट जाता है। आपका फूड आप इंस्टेंट उसी समय आप खरीद लीजिए जैसे आपको लगे कि कोई इमरजेंसी है। हो सकता है थोड़ी सीरियस इमरजेंसी हो, अर्थक्वेक वगैरह हो, ठीक है, बारिश में लगातार फंसे हुए हैं एक दिन से डेढ़ दिन से, हो सकता है तब आपको कोई सामान ना भेजें, तो वो अपना कैश बराबर रखें। <clears throat> कोई भी शॉपकीपर होगा, आपको, आप उसको पाँच गुना छः गुना पैसे देंगे, आपको बीस रुपये की बोतल आपको सौ रुपये देंगे, वो डेफिनेटली बेच देगा, क्योंकि स्टार्टिंग के टाइम में नॉर्मल सी रहती है, इतना कोई इशू नहीं होता है। तो पाँच गुना छः गुना आप किसी को दाम देंगे, दस गुना टेन टाइम्स आप प्राइस देंगे तो आपको सामान मिल ही जाएगा। तो खाना और पानी कैरी करने की आपको ज़रूरत नहीं है, कैश रखें आप। इंस्टेंट जैसे ही आपको लगता है कि ये इमरजेंसी है, मुझे तैयार होना चाहिए, सौ रुपये, दो सौ रुपये तक का आप अपना उसमें सामान ख़रीदें, दो तीन लीटर पानी ख़रीद लें, इंस्टेंट खाना ख़रीद लें कुछ पैक्ड, तो उसके लिए वो काफ़ी है। तो बेसिकली ये था गाइस मेरा EDC। आपको वीडियो अच्छा लगा हो, कोई सजेशंस हो नीचे कमेंट्स में बताइए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, नए हैं तो चैनल पर सब्सक्राइब करें। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।